नमज़कार बिजनस टिप्स और ट्रिक्स में आपका स्वागत है दोस्तो मेरे चैनल को ज़्यादा से जड़ादा सब्सक्राइब करे, लाइक करे, आन शेयर करे क्योंकि हम आपके साबने बिजनस की कुछ ऐसे टिप्स और ट्रिक्स लेकर आते हैं जो आपके लिए जाना बहुत इंपोर्टन और आपके लिए प्रॉफिटेबल साबित होते हैं जया दोस्तो आज हम आपको बतारे बारे हैं काजू मेकिंग उद्योग के बारे में इसमें हम आपको बताएंगे कि आपको कौन कौन से रॉम मेटिरियल की अवशक्ता होगी कौन कौन से मशीन की अवशक्ता होगी कि आपको कैसे बनाना है यानि कि आप किस तरीके से काजू त्यार करेंगे इसमें टोटल आपको कितना इंवेस्ट करना पड़ेगा इससे आप कितना प्रॉफिट कर सकते हैं आज हम आपको प्रॉफिट रिपोर्ट के माध्यम से ये सब बाते बताएंगे ये मशीन आपको काँ से खरीदनी है ये सब जानकारी आपको हम इस वीडियो के माध्यम से आपको आप तक पहुचा रहे हैं जै दोस्तों यदि आपने मेरे चनल को अब तक सिस्क्राइब नहीं किया तो मेरे चनल को सिस्क्राइब जरूर कीजिए सबसे पहले हम आपको बता देते हैं इसमें कौन-कौन सी मशीन और कौन-कौन से राव मैटेरिल की अवश्रक्ता होती है इसमें एकी राव मैटेरिल की अवश्रक्ता होती है जिसको बोला चाता है काजू बीज, काजू राव मैटेरिल भी आप बोल सकते हैं और machine की बात करें, machine इसमें चार तरीके की होती है इसका production करने के लिए ये काजू बीच होता है, इसके उपर हाठ छिलका लगा होता है उसी को boil करके और छिलका हटा कर इसकी marketing हम करते है एक boiling machine यानि की उबालने के लिए, boil करने के लिए जो कि cutting machine उपर का छिलका जो होता है उसे हटाने के लिए जी है दोस्तों तीसरा होता है ड्राइन मशीन जिसे आप ड्राइ करते हैं जैसे वह उबालते हैं तो वह गीला हो जाता है तो उसी को साफ करने के लिए हम pilling machine का इस्तेमाल करते हैं अब हम आपको process बता देते हैं किस तरीके से हमें आपको production करना है इसी वीडियो के last में हम आपको बताएंगे कि आपको इसका marketing भी कैसे करना है जै दोस्तो जो आप screen पे देख रहे हैं यही काजू raw material है काजू बीजी से बोला जाता है इसके उपर छिलका लगा हुआ है यह साफले कलर का है इसी छिलका को हम हटाते हैं और उसे साफ पर कर marketing करते हैं तो दोस्तो इसके लिए सबसे पहले हम इसको उबालेंगे यानि कि हम boiling machine में boil करेंगे boiling machine कई तरह की अबलेबल होती है यह दोस्तो कुछ कोईले वाली होती है कुछ electricity वाली होती है कुछ gas पे चलती है तो आप जो चाहें market से आप अबलेबल है तो आप ले सकते हैं यह दोस्तो कुछ machine से ऐसी भी है जिस पे तीनों से कारे होता है जो चाहे आप मार्केट से ले सकते हैं इसमें पानी डाला जाता है और पानी डालने के बाद हमें इसमें रो मेटीरियल इसमें डाल देना होता है इसके बाद हमें एक घंटा इसको boil करना होता है एक घंटा जा हम इसे उबाल लेते हैं तो हम एक घंटे के बाद इसे भार निकाल लेते हैं जिया दोस्तो अभी इसके उपर का चिलका जो है वो हम cutting machine से काटेंगे और उसे काटने के बाद आगे का process हम आपको बतायते हैं जिया दोस्तो पहले हम काजू के उपर का चिलका होता है उ से काटते हैं उसे उबाले और उबालने के बाद उसे काट ले और यह automatically कट जाता है कजू कटिंग मशीन भी आप ले सकते हैं इसे हाथ से उपरेट किया जाता है, एक हाथ से इसमें डाला जाता है, और दूसरे हाथ से जो है, वो कॉपरेट किया जाता है, यानि कि काटा जाता है, और इसे कटिंग होकर और नीचे की औरजर चला आता है, यहाँ भी इसी तरीके से उपर का चिलका कट जाता है, और जो पर उपर काला काला जो होता है वे आसानी से उतर जाता है जहां दोस्तो पेलिंग करकर यह बिल्कुल सफेद रंग की नजर आ जाते हैं और यह काजू बिल्कुल साफ हो चुका है चलिए दोस्तो अब हम बात कर लेते हैं कि इसमें हमें कितना इंवेस्ट करना पड़ेगा पग आपको 10 लाग रुपे इंवेस्ट करने पड़ेंगे जहां दोस्तो आपको यही सरा दूंगी यदि आप नया बिजनस स्टार्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप छोटी यूनिट पर स्टार्ट करें कियोंकि दोस्तो यदि आप इंवेस्ट्मेंट 2 लाग की कर रहे हैं तो ऐसे ऐसे आपका बिजनस आगए बहुत चलेगा तो आप ऐसे करते ही करते हैं आप अपने बड़े स्केल पर भी बिजनस स्टार्ट कर सकते हैं तो पहले आपको छोटे scale पर ही business start करना चाहिए और बड़े scale पर business अपने आप आ जाते हैं चलिए दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं project report के माध्य हम से कि आपको कितना profit कमा सकते हैं जे हैं दोस्तों project report जाप देख रहे हैं वो दो लाग वाली project report हम आपको उसको बता रहे हैं यानि कि small unit का हम आपको बता रहे हैं इसमें जो है small unit चाप एक दिन में 160 kg production कर सकते हैं एक दिन में 160 kg production करेंगे जिसका final production जो होगा वो 42 kg होगा total expense होगा 28,800 का raw material जिया दोस्तो 25 रुपे की आपको electricity, labor और other expenses आजाता है आपका और इसका total आपका खर्चा आजाता है 31,300 रुपे जिया दोस्तो जिसका selling price market में है 800 रुपे पर kg जिया दोस्तो total selling price 42 kg का होगा 42 को अगर हम 800 से multiply करेंगे तो इसका total होता है 33,600 approach आप 33,600 रुपे कमा सकते हैं जिया दोस्तो total profit आपको जो एक दिन में होगा 33,600 माइनस 31,300 रुपे काटेंगे तो आपको 3300 रुपे आपको एक दिन में profit हो जाएगा यदि आप इसका total profit in month करते हैं तो आपका 3300 को यदि आप तीस से into करेंगे तो आपका 69,000 आप एक month में कमा सकते हैं चलिए दोस्तो अब आप हम बात कर लेते हैं marketing की marketing आप अपने हिसाब से भी कर सकते हैं आप दो तरीके से marketing कर सकते हैं एक offline market और एक online marketing offline marketing में जैसे की आप अपने नजदी की जो भी क्रियाना store है उसको दे सकते हैं इसका जो wholesaler है आप उसको दे सकते हैं या फिर आप अपने area से भाठ जाकर भी इसको दे सकते हैं जै दोस्तो जो बिस्कुट बनाने वाली company आप उसको भी दे सकते हैं और भी कई तरीके की जो use करने वाले हैँ आप उसको दे सकते हैं मशीन खरीदने का आपका जो भी कॉन्टाक्ट है हम वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी हैं आप वहाँ से कॉन्टाक्ट करके मशीन खरीद कर अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं जहां तक पाते हैं रौ मेटिरियल की जहां तक आप मशीन खरीद रहे हैं वहाँ स